आइए कुछ सरल कार्बनिक यौगिकों का नामकरण करते हैं, लेकिन इससे पहले हम इसके कुछ नियमों को दोहरा लेते हैं। तो कार्बनिक यौगिकों के आईयूपीएसी नाम में तीन भाग होते हैं, पूर्व लग्न यानी प्रीफिक्स, मूल शब्द या रूट वर्ड और अनुलग्न या सफिक्स। इनमें से पूर्व लग्न कोई प्रतिस्थापी समूह होता है जो आमतौर पर हैलोजन्स होते हैं, जैसे क्लोरीन के लिए क्लोरो, ब्रोमीन के लिए ब्रोमो, आयोडीन के लिए आयोडो, इसी तरह से फ्लोरीन के लिए फ्लोरो, इन शब्दों का उपयोग करते हैं। इसके बाद मूल शब्द कार्बनिक यौगिक में कार्बन परमाणुओं की संख्या के आधार पर निर्धारित किया जाता है। यदि एक कार्बन परमाणु है तो उसके लिए मैथ, दो है तो एथ, तीन के लिए प्रॉप, चार के लिए ब्यूट और इसी तरह से हम आगे नाम लेते हैं। अनुलग्न कोई प्रकार्यात्मक समूह होता है, जैसे यदि एल्कोहल है तो उसके लिए ऑल, एल्डिहाइड के लिए एल, कीटोन के लिए ओन और कार्बोक्सिलिक अम्ल के लिए ओइक अम्ल, ये शब्द लिए जाते हैं। और यदि इनमें से कोई प्रकार्यात्मक समूह नहीं जुड़ा है तो फिर हम आबंधों की संख्या को देखते हैं। त्रि आबंध के लिए आइन, द्वि आबंध के लिए ईन और एकल आबंध के लिए एन लेते हैं। यानी यदि त्रि आबंध और द्वि आबंध नहीं है तो फिर हम एन लेंगे। अब चलिए इन नियमों को जानने के बाद हम कुछ कार्बनिक यौगिकों का नामकरण करते हैं। तो पहला हमारा जो कार्बनिक यौगिक है, इसमें कोई भी प्रीफिक्स या पूर्व लग्न नहीं जुड़ा हुआ है, इसलिए इसका नामकरण हम मूल शब्द से शुरू करेंगे, जिसके लिए हमें इसमें कार्बन परमाणुओं की संख्या ज्ञात करना होगा। तो यहाँ एक, दो, तीन, चार और पाँच, कुल पाँच कार्बन परमाणु हैं और पाँच कार्बन परमाणुओं के लिए हम पेंट का उपयोग करेंगे क्योंकि ये पेंटेन को दर्शाता है, तो इसका मूल शब्द पेंट हो जाएगा। इसके बाद यदि हम अनुलग्न को देखें तो इसमें कोई भी अनुलग्न नहीं जुड़ा है, लेकिन यहाँ पर हमें तीन आबंध या त्रि आबंध मिलता है, जिसके लिए हम आइन शब्द का उपयोग करेंगे, यानी मूल शब्द के लिए पेंट और त्रि आबंध के लिए आइन। तो इस तरह से इसका नाम यदि हम देखें तो वो हो जाएगा पेंट और आइन को जोड़ने पर पेंटाइन। अगले कार्बनिक यौगिक को देखते हैं। यहाँ पूर्व लग्न के रूप में हमें ब्रोमीन जुड़ा हुआ मिलता है, जिसके लिए हम ब्रोमो शब्द का उपयोग करेंगे। इसके बाद मूल शब्द ज्ञात करने के लिए हम कार्बन परमाणुओं की संख्या देखते हैं। तो यहाँ एक, दो और तीन, कुल तीन कार्बन परमाणु जुड़े हुए हैं। तो तीन कार्बन परमाणुओं के लिए हम प्रॉप का यूज़ करेंगे क्योंकि यह प्रोपेन को दर्शाता है।
और यदि अनुलग्न को देखें तो यहाँ पर कोई भी अनुलग्न नहीं जुड़ा हुआ है, लेकिन कार्बन और ब्रोमीन के बीच हमें एकल आबंध देखने को मिलता है, बाकी सभी जगह भी एकल आबंध ही है। तो उसके लिए हम एन का उपयोग करेंगे, यानी कि यहाँ पर पूर्व लग्न ब्रोमो, कार्बन परमाणुओं की संख्या तीन के कारण प्रॉप और एकल आबंध के कारण एन, ये इसका नाम होगा। इन तीनों शब्दों को जोड़ेंगे तो हमें मिलता है bromo plus prop plus ane, यानी ब्रोमोप्रोपेन। तो ये हमारा ब्रोमोप्रोपेन हुआ। चलिए अगले कार्बनिक यौगिक को देखते हैं। यहाँ पर भी कोई पूर्व लग्न नहीं जुड़ा है तो हम इसका नामकरण मूल शब्द से शुरू करेंगे और मूल शब्द के लिए हमें कार्बन परमाणुओं की संख्या देखना है। तो यहाँ पर हम एक और दो, दो कार्बन परमाणु देख सकते हैं और दो कार्बन परमाणुओं के लिए हम एथ का उपयोग करेंगे क्योंकि यह एथेन को दर्शाता है। इसके बाद अनुलग्न को देखें तो यहाँ पर OH समूह जुड़ा हुआ है जो एल्कोहल को दर्शाता है, तो इसके लिए हम ऑल लगाएंगे, यानी कि इन दो शब्दों को यदि हम जोड़ें तो एथ और ऑल एथ ऑल हो जाएगा। लेकिन ये नाम थोड़ा अजीब होता है। यहाँ पर एथ जो है वो एथेन को दर्शाता है, तो हम एथेन के साथ ऑल जोड़ेंगे और इस तरह से जब हम इन दोनों शब्दों को जोड़कर इसका नामकरण करते हैं तो एथेन और ऑल को जोड़ने पर हमें एथेनॉल मिलता है। तो ये एथेनॉल है। आइए अगले कार्बनिक यौगिक को देखते हैं। यहाँ पर हमें कोई पूर्व लग्न नहीं मिलता है, तो हम मूल शब्द को देखेंगे। मूल शब्द के लिए हम कार्बन परमाणुओं को गिने तो एक, दो, तीन, चार, कुल चार कार्बन परमाणु यहाँ पर मिलते हैं, तो इसके लिए हम ब्यूट शब्द का उपयोग करेंगे। इसके बाद अनुलग्न को देखें तो CO ये समूह जुड़ा हुआ है, यानी कि ये कीटोन को दर्शाता है, इसलिए हम यहाँ पर ओन जोड़ेंगे। तो ये हो जाएगा चार कार्बन परमाणुओं के कारण ब्यूट और कीटोन के कारण ओन, यानी कि ब्यूटोन। लेकिन हम इसे ब्यूटोन नहीं लिखेंगे क्योंकि चार कार्बन परमाणु ब्यूटेन को दर्शाते हैं, तो हम यहाँ पर ब्यूटेन के साथ ओन जोड़ेंगे। तो जब हम ब्यूटेन और ओन को जोड़ते हैं तो यहाँ पर हमें नाम मिलता है ब्यूटेन और ओन ब्यूटेनोन, तो ये ब्यूटेनोन हुआ। आइए अगले कार्बनिक यौगिक को देखते हैं। यहाँ पर हमें पूर्व लग्न नहीं मिलता है और मूल शब्द के लिए कार्बन परमाणुओं को देखें तो एक और एक दो, कुल दो कार्बन परमाणु मिलते हैं जो कि एथेन को दर्शाता है। तो इसका जो मूल शब्द होगा वो एथ होगा। और प्रकार्यात्मक समूह या अनुलग्न को देखें तो सी ओ ओ एच, सी ओ ओ एच यानी कार्बोक्सिलिक अम्ल को दर्शाता है, तो यहाँ पर हम ओइक अम्ल जोड़ेंगे तो ये हो जाएगा एथ और ओइक अम्ल। यहाँ पर एथ एथेन को दर्शाता है तो हम एथेन के साथ ओइक अम्ल जोड़ेंगे तो इसका नाम हो जाएगा एथेन और ओइक अम्ल यानी एथनोइक अम्ल। आइए अब एक और बचे हुए कार्बनिक यौगिक को देख लेते हैं। इसमें भी हम देख सकते हैं कि पूर्व लग्न नहीं जुड़ा है और मूल शब्द के लिए कार्बन परमाणुओं की संख्या केवल एक है, यानी ये मैथेन को दर्शाएगा। और यदि हम प्रकार्यात्मक समूह देखें तो सी ओ एच इसमें जुड़ा हुआ है, यानी कि सी ओ एच ये एल्डिहाइड है। तो ये हो जाएगा मैथेन के साथ हम एल को जोड़ेंगे तो हमें मिलता है मेथनेल। ठीक है, तो ये हो जाएगा मेथनेल, मैथेन और एल मेथनेल। तो इस तरह से हम कार्बनिक यौगिकों का नामकरण कर सकते हैं। हम पहले पूर्व लग्न ढूंढते हैं और उसके आधार पर शुरुआत का नाम रखते हैं, फिर हम मूल शब्द देखते हैं जो बीच के नाम को निर्धारित करता है, और उसके बाद यदि अनुलग्न जुड़ा है तो उसका नाम भी जोड़ देते हैं। यदि अनुलग्न नहीं जुड़ा है तो फिर हम आबंधों की संख्या के आधार पर अंतिम शब्द निर्धारित करते हैं और इस तरह से इन तीनों शब्दों को जोड़ करके कार्बनिक यौगिक का नामकरण करते हैं।